तो दोस्तो वो इससे चात्र याम चात्रा हैं जो 12th क्लास में हैं और 22 का final board exam देने वाले हैं तो उन सभी के लिए 21 का model set इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड की हैं दोस्तो और शाथी साथ आप सभी को बताते हैं इस वीडियो में 25 से 30 question प्रोवाइड की हैं बाई लोजिका सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों साथ सियार जेनुक परें डाटनेट बच्चों आप किसी भी question में अटक गए हो तो बस question को फोटो खीचे क्रॉप करें और शेंड करें वीडियो सोलूशन मात पांस सकंड में मिल जाएगा फिर चाहिए आपका question होंबर्ग से हो बिहार बोड सिवेसी बोड यूपी महराष्ट राजस्थान या फिर और बोड का हो चाहिए हो आई टी आई जेई मेंस छठी से बरामी क्लास का हो इन पूरी पढ़ाई डॉनेट एप पर तीन क्लोर से ज्यादा बचे पढ़ाई कर रहे हैं आप भी डॉनेट अपको इंस्टॉल करें लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा बाइलोजी का सेट फ़र्ष्ट लेकर करके 25 से 30 कोशन करने वाले हैं तो जो भी बच्ची बच्चे का निर्मान होता है उसी को काते है निस्येचन जब तक निस्येचन नहीं अबे जनन उख it तो इसका right answer जो जाएंगे आपका option number K यानि कि bryophytes क्या हो जाएगा bryophytes option number B हो जाएंगे right answer आगे देख लेते हैं जी हाँ दोस्तों दूसरा नमर प्रस बोले रहा है हेमोफिलिया के सम्बंध में निम्ड में कौन सबसे भीन है निम्ड बोला गया है दोस्तों सबसे पहले आपसे बता दें अगर निम्ड कभी भी exam में question आ जाए तो आपको extra दिमाग नहीं लगाना है सिर्फ option में दिमाग लगाना है कि निम्ड बोला गया तो सिर्फ option के चार कोक option में कौन answer होने वाला है तो हिमोफिलिया के संबन्द में निम्ड में कौन सबसे भीन है कौन भीन है एक संगलन प्रभावी disorder चलिए आगे देख लेते हैं देखें तिसरे नमर प्रस्ट बोल जा रहा है मीनी माता बिमारी किसके कारण होता है जी हाँ दोस्तों हमने पहले पढ़ रगा था मीनी माता जिसों हम सब कहते हैं वो ही है मीनी माता तो मीनी माता बिमारी किसके कारण होता है किसके कारण होता है तो यह होता है मरकरी के कारण option number C हो जाएंगे right answer mercury चाथा नमर जो प्रस्ट बोला जा रहा है इनमें कौन जादा दूद देने वाली गाय की पर जाती है जिहां दोस्तों हर एक चीज में अपना अपना नस्ल होता है जिसमें से पूछा गया दूद देने वाली गाय की पर जाती है सबसे ज़्यादा दूद देने वाली तो इसका right answer जो हो जाएंगे option number K यहने की होल्स्टेन option number B हो जाएंगे होल्स्टेन आगे देख लेते हैं एक-एक question याद की जाए concept clear हो जाएगा exam असानी पूरवख दे सकते हैं और बतादे दूईखंडन किस में पाया जाता है किस में पाया जाता है किस में पाया जाता है amoeba और paramecium दोनों में amoeba जो है amoeba और paramecium दोनों में पाया जाता है दूईखंडन तो right answer गह हो जाएंगे option number D चछठण प्रसन है एक्स और टाइपिंग में लिंग निर्धारन में यही कि इसमें male और female दोनों का है तो दोनों में पताना कि type में लिंग निर्धारन में क्या होता है मादा सिर्फ एक परकार के अंडे देती है Right answer यह हो जाएगे इनी कि option number कह हो जाएगे एक एक question याद किजिएगा आपका concept clear हो जाएगा देखे, सतमा नमर जो प्रस्ण बोला जा रहा है दूतियक परदूसक है क्या है? दूतियक परदूसक है तो इन चार option में दूतियक परदूसक कौन है? कौन है दोस्तो? गायने की pan यही है दूतियक परदूसक आठ मना प्रस्ण है ताइचुंग फर्स्ट किस की किस्म है? ताइचुंग फर्स्ट जो है किस की किस्म है? तो किस की किस्म है? धान की किस्म है ताइचुंग फर्स्ट आप भुलाईएगा नहीं दोस्तों याद कर लिजे आपका Exam में यह कोशन आने वाला है नौमनम प्रस्टन है गेमेट्स के युगमन को कहते हैं तो गेमेट्स की युगमन को क्या कहते हैं सिन्गयमी कहते हैं राइट एंसर भी हो जाएंगे यहनी कि option नमबर ख सिन गैमी दसमनों प्रस्ण है इन में से कौन जीनो टाइप चार अलग परकार के गैमेट्स बनाएंगे तो चार अलग परकार के जो गैमेट्स बनाएंगे कौन होंगे तो वो होंगे आपका option नमबर ग यहनी कि capital A, small A, capital B, small B, C, right answer ग हो जाएंगे चली आगे देख लेते हैं 11 नमर जो प्रस्ण बोलो जारा है परिस्थिती की तंत्र या ecosystem सब्द का परियोग सर पर्थम किस ने किया तो उस बैग्यानिक का नाम बताना है जो परिस्थिती की तंत्र और ecosystem का परियोग किया तो उस बैग्यानिक का जो कौन सी विधी से बनाया जाता है यहां विधी पूछा गया है तो अलंगिक जनन में तो कौन सी विधी से बनाया जाता है वह विधी है आपका सुछ में परजनन राइट एंसर का अनिका option नमबर यह हो जाएंगे तेरह नमर आपका प्रस्ण पूछा जा रहा है इनमें किस राइट एंसर जो जाएगा आपका जल कुम्भी कहा गया है राइट एंसर हो जाएंगे चौदा नमर प्रस्ण है होलेड्रिक जिन उपस्थित होते हैं तो होलेड्रिक जिन जो उपस्थित होते हैं किसमें होते हैं तो ये बाई क्रोमोसोम में उपस्थित होते हैं राइट ए अपल्शा होता है एस ओ टू एस ओ थीरी के कारण अमल बार्शा होता है तो राइट एंसर का हो जाएंगा टोटल 221 का मोडल सेट है दोस्तों एक कोशन याद किजिए अगा कंसेप्ट किलियर हो जाएगा क्यूंकि आप सभी का concept जब clear हो जाएगा तो एक्जाम बहुत मज़़ा आने वाला है देने में 16 प्रस्थना गाय बगएरा को लगाते राता है 12 जी हाँ दोस्थना इसका right answer जो किस में नहीं होता है तो मचली में नहीं हो सकता है राइट एंसर गह हो जाएंगे option number C, फिस 17 प्रश्ण है प्लाजो मोडियम की संक्रमन अवस्था है तो प्लाजो मोडियम की संक्रमन अवस्था कैसी है कैसी यह दोश्तो अस्पारोजिट्स कैसी यह अस्पारोज़ाइट्स आप्शन संद्न का हो जाएंगे अठार्ण प्रस्ण है डाइबेटीज का कारण है डाइबेटीज का जो कारण है किसके कमी के कारण डाइबेटीज विमारी होता है हार्मोन के कमी से डाइबेटीज की विमारी होती है जिसको आप सब करते हैं चिनिया रोग वही इसका नाम है डाइबेटीज आप्सन नमर D हो जाएंगे गहा उनीस नमर प्रस्टन है डेरी फार्म में उपलब्ध होता है आप सभी को बतादे डेरी फार्म में उपलब्ध होता है क्या होता है दोस्तों सभी दोध माखन पनीर तीनों डेरी फार्म में उपलब्ध होता है राइट एंसर डी हो जाएंगे इसका राइट एंसर रोग में मूत्र में रहता है जहां दोस्तों चीनिया रोग में जो मूत्र होता है उसमें क्या पाया जाता है तो उसमें जो पाया जाता है सरकरा पाया जाता है जो हम सब चीनी कहते हैं तो राइट एंसर घह हो जाएंगे देखे, 22 नमर थोड़ा important question है दोस्तो, डॉर्विन अपने यात्रा के दोरान किस दीप पर गए थे, किस दीप पर गए थे, दीप का नाप बताना है, तो है गैला पैगो दीप में, गैला पैगो दीप में गए थे, तो right answer को हो जाएंगे, आगे देख लेते हैं, देखे, 23 नम हैं, वो आपका right answer क्या हो जाएगे, 2000 million बर्ष पहले पर कठ हुआ था, कोशिका का, चलिए आगे देख लेते हैं, 24 नमर प्रस्ने, मानव का विकास कहां हुआ था, कहां हुआ था दोस्तों, अफिरका में, right answer हो जाएंगे, 25 नमर प्रस्ने, जीवन पहले से, बिदमान जीव से ही, निकल कर आता है, सिधान को किसने परदर्शित किया था, कौन से बैग्यानिक परदर्शित किये थे, तो उस बैग्यानिक का जो नाम है, आपसन नमर, ग, यहने की C, लूइस पास्चर ने किये थे, आगे देख लेते हैं, 26 नमर प्रस्न है, डिम बाहिनी नाले का यहन परदर्वाद से तथा, यहनी मिलकर बनाती है, दोस्तों आप सभी को बता दी, यह फिलिपिन ट्यूब है, अगर यह यूज कर लेती है, महला बगेरा, तो वो प्रेग्न नहीं होती है, लेकिन इस सेचन जो बच्चा बनता है, यहीं पर बनता है, फिलिपिन ट्यूब में, तो इसका राइट एंसर क्या होने वाला है, तो इसका राइट एंसर जो है, अप्सन नमर B हो जाएंगे, इस तरी सहायक ना लिकाएं, यहीं पर बच्चा के निर्मान होता है, फिलिपिन ट्यूब अप्सन नमर B, ख, देखें, 27 नमर प्रस्ण है, सिसन का अंतिम बर्धित भाग, एक धीली तवच्चा से ढखा होता है, जिसे क्या कहते हैं, जिसे हम सब क्या कहते हैं, अगर छद कहते हैं, आप्सन नमर क, अगर छद, चलिए आगे देख लेते हैं, 28 नमर प्रस्ण है, डवलू एचो को पूर्ण रूप क्या है, डवलू एचो, इसका राइट एं प्रिचान को सब्सक्राइब करना होगा तब तक क्लिव आवे दोस्तों मिलते नहीं श्लूए थैंक्यों दोस्तों